दूद, सौफ और मिश्री तीनों ही हेल्थ के लिए काफी फायदे मंध होते हैं। सौफ में विटामिन C, विटामिन E, विटामिन K, केल्शियम, जिंक, पोटेशियम, आयरन और मैगनीशियम अधिक मातरा में पाय जाते हैं। वहीं दूद भी केल्शियम और प्रोटीन का काफी अच्छा सोर्स होता है। मिश्री में मिठास के साथ ही कई अन्य गुन भी पाय जाते हैं। वैसे तो सभी लोग दूद, सौफ और मिश्री को अलग-अलग लेते हैं। या फिर दूद को सिंपल और सौफ मिश्री एक साथ लेते हैं। लेकिन आप चाहे तो दूद, सौफ और मिश्री को एक साथ मिला कर भी ले सकते हैं। इससे आपको दूद, सौफ और मिश्री सभी के पोशक तत्वे एक साथ आसानी से मिल जाएंगे। दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पीने से शरीर को कई लब मिल सकते हैं। आईए, दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पीने के फायदों के बारे में विस्तार से जाने। दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पीने से पेट से जुड़ी समस्याओं को ठीक किया जा सकता है। सौफ में एस्ट्रेगल और अनेथोल गोन होते हैं, जो कबज, गैस और अपच की समस्या से छुटकारा दिलाते हैं। इसके अलावा सौफ एसिडिटी और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर लेने से पेट स्वस्त रहता है। आजकल अधिकतर लोग किसी न किसी वजह से तनाव में रहते हैं। दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर लेने से आप तनाव से बच सकते हैं. वहीं अगर आप किसी बात को लेकर तनाव में भी है, तो दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर ले सकते हैं. इससे स्ट्रेस और चिंता को कम किया जा सकता है. वजन घटाने के लिए भी आप दूद मे विटमिने आखों के लिए काफी जरूरी होता है ये आखों के स्वास्थे में सुधार कर सकता है साथ ही आँखों की रोशनी भी बढ़ाता है अपने आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर ले सकते हैं दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर लेने से स्किन हेल्थ में भी सुधार हो सकता है दरसल सौफ में एंटी बैक्टीरियल गुन होते हैं जो तवचा से मुहासों को ठीक करने में मदद करते हैं इसके साथ ही दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पीने से पेट में जमागंगी भी आसानी से निकल जाती है इससे टॉकसिंज रिमूव होते हैं और तवचा में निकार आता है आपको साफ क्लियर और खूबसूरत तवचा मिलेगी प्रोजाना दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पीने से आप अपने शरीर में हीमोगलोबिन के स्तर को भी बढ़ा सकते हैं इससे शरीर में खूण की पूर्ती होगी और अनीमिया की समस्या से बचाव होगा आप दूद में सौफ और मिश्री मिलाकर पी सकते हैं इसके लिए आप एक गिलास दूद में सौफ डालें अब इसे अच्छी तरह से उबाल लें इस दूद को छान लें इसके बाद इसमें मिश्री का एक टुकड़ा डालें और पी लें इससे दूद न सिर्फ स्वादिश्ट बलकि पॉश्टिक भी बन जाएगा